प्रोस्पेक्ट नहीं है आपके पास, आपको नहीं समझ में आ रहा कि कहाँ जाएं, किससे बात करें, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, आप घर से बाहर निकलिए, अपना बैग लीजिए और अपने मोहल्ले में या अपने मोहल्ले से थोड़ा दूर चले जाइए और जो भी आपको घर दिखता है, जो भी आपको दुकान दिखती है, यानी आप घर घर जाइए, दुकान दुकान जाइए और उनसे कहिए कि नमस्ते भैया, मेरा नाम Avdhesh Upadhyay है, मैं life insurance corporation of India में एक फाइनेंशियल एडवाइज़र हूँ और भैया मुझे अभी आपका सिर्फ दो मिनट का समय चाहिए, तो क्या भैया मैं अभी आपसे दो मिनट बात कर सकता हूँ? अब दोस्तों जब आप इस तरह से किसी व्यक्ति से पूछोगे, सिर्फ दो मिनट का समय मांगोगे, तो ज़्यादातर कंडीशन में हर व्यक्ति आपसे यही कहेगा, हाँ कहो आप क्या कहना चाहते हो। तो जब वो व्यक्ति आपको दो मिनट का समय दे देता है, वो आपसे कहता है हाँ कहो आप क्या कहना चाहते हो, तो आपको उस व्यक्ति से कहना है, भैया एक एडवाइज़र होने के नाते मैं ये तो नहीं जानता कि मैं आपके जीवन में कितना कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ कितना नहीं, लेकिन भैया मेरा ये अनुभव रहा है कि मेरे पास बच्चे की मैरिज के लिए जो प्लानिंग है, जो मैंने आज तक जितने भी लोगों को दिखाई है वो उन लोगों को बहुत पसंद आई है, वह इसका बहुत सारे लोगों ने बेनिफिट भी लिया है। तो भैया ये जो बच्चों की मैरिज की प्लानिंग है जो मैं आपके साथ भी डिस्कस करना चाहता हूँ, जिसमें आपका बीस मिनट का समय लगेगा। और भैया ये बीस मिनट का समय मुझे आपका अभी नहीं चाहिए, अभी तो मैं सिर्फ आपके पास अपॉइंटमेंट लेने ही आया हूँ। तो बताइए भैया मैं आपसे कल सुबह नौ से बारह के बीच में मिलूँ या शाम को चार से आठ के बीच में? अब दोस्तों जब इस तरह से आप किसी व्यक्ति से बात करोगे तो वो व्यक्ति आपको समय दे देगा। ज़्यादातर कंडीशन में आपको वही लोग मिलेंगे जो आपको मना नहीं करेंगे, वो आपसे यही कहेंगे कि हाँ ठीक है, आप आ सकते हो, मिल सकते हो। अब ये हो सकता है कि कुछ लोग आपसे ये कहें, हाँ बताओ, हमें अभी बता दो। तो इस कंडीशन में आपको उस व्यक्ति से कहना है, भैया मैं आपको अभी ही बताता, लेकिन भैया अभी क्या है, अभी आप भी बिजी हो, मैं भी बिजी हूँ, क्योंकि भैया मैं अभी एक टास्क पर निकला हूँ कि दिन भर में मुझे आज पच्चीस से तीस लोगों से मिलना ही मिलना है, उनके अपॉइंटमेंट लेना ही लेना है। और भैया आप चिंता मत करो, ये जो मैं आपसे अपॉइंटमेंट ले रहा हूँ सुबह नौ से बारह के बीच में या चार से आठ के बीच में, जो भी समय आप दोगे उस समय जब मैं आपके पास आऊँगा तो मैं आपके द्वारा दिए गए बीस मिनट के अंदर आपको सारी जानकारी डिटेल में दूंगा, आप उसके बारे में बिल्कुल भी चिंता ना करें। तो बताइए भैया मैं आपसे कल सुबह नौ से बारह के बीच में मिलूँ या शाम को चार से आठ के बीच में? अब दोस्तों जो भी समय उसे देना होगा वो आपको दे देगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो आपने उसे समय बताया है कि सुबह नौ से बारह के बीच में और शाम को चार से आठ के बीच में, तो वो व्यक्ति आपको जो समय देगा वो आपके द्वारा बताए गए समय में से चुनकर ही देगा। और यदि आप उस व्यक्ति से मीटिंग करना चाहते हो दिन में, तो आप उस व्यक्ति से कह सकते हो, भैया मैं आपसे कल सुबह नौ से बारह के बीच में मिलूं या दिन में बारह से चार के बीच में। अब वो व्यक्ति आपको जो भी समय देना चाहता होगा वो आपके द्वारा दिए गए समय में से आपको चुनकर दे देगा। तो यदि आपके पास प्रोस्पेक्ट नहीं है, आपको समझ नहीं आ रहा कि आप कहाँ जाएं, तो जो टेक्निक मैंने आपको बताई है आप इस टेक्निक का उपयोग करें, अपने घर से बाहर निकलें और जो भी घर दिखता है, जो भी दुकान दिखती है, आप घर घर जाएं, दुकान दुकान जाएं और जो चीज़ मैंने आपको बताई है इसी तरह से आपको बोलना है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आप ऐसा कंटिन्यू कुछ दिनों तक करोगे तो आपको एक बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा।